जी नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? साथियों, जो भी हमारे युवा साथी गांव में रहते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, कम पढ़े लिखे हैं या बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं हैं और वो चाहते हैं मैं कुछ ऐसा बिजनेस करूं, कुछ सीखूं, तो क्या ऐसा बिजनेस करूं थोड़ा बहुत पैसा लगाकर जिससे हमारी रोजी रोटी गांव में ही चल सके। इसी विषय पर चार पांच पॉइंट की ऐसी बातें आपको बताना चाहूँगा। हो सकता है कि हमारी एक छोटी सी जानकारी आपके किसी काम आ सके। साथियों, सबसे जो पहली पॉइंट की बात है, आपके पास यदि आपके घर पे पशुपालन के लिए थोड़ी सी व्यवस्था है तो आप जो है गांव में किसान भाइयों के यहाँ से जाकर भैंस की खरीदारी करिए। लेकिन इस बिजनेस में आपको अनुभव होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यह कच्चा बिजनेस है, इसमें रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है। आपको अनुभव अच्छा रहेगा तो रिस्क थोड़ा कम ज़रूर हो जाएगा, इसलिए इसमें अनुभव होना बहुत ज़रूरी है आपको। तो आप गांव-गांव जाकर किसान भाइयों के यहाँ से भैंस खरीदिए, अपने घर पर लाकर तुरंत उनको बेचने की कोशिश करिए। दूसरे दिन बिक जाए, तीसरे दिन बिक जाए, पंद्रह दिन महीने भर भी लग जाए, उनको अच्छे से खिलाइए पिलाइए। जैसा आपको लगे कि दस पाँच दिन महीना भर रोकेंगे तो ज़्यादा पैसा मिलेगा, उसके हिसाब से जितने में आप खरीद कर लेकर आए हैं उससे पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार आपको ज़्यादा मिल रहा है तो आप बेच लीजिए। इसी प्रकार से जो बकरे हैं, खसी, उनको भी खरीद कर लाइए और तुरंत बेचिए। दूसरे तीसरे दिन, हफ्ता दस दिन जैसा आपको पैसा मिलता है उसके हिसाब से रोक भी सकते हैं पंद्रह दिन महीना भर। इसके हिसाब से आप भैंस भी लाइए खरीद कर और बेचिए, और बकरे भी लाइए उनको भी बेचिए। इसमें आपको थोड़ा मेहनत और जानकारी चाहिए, मेहनत करेंगे तो आपको ठीक ठाक पैसा मिल जाएगा। नेक्स्ट जो दूसरी पॉइंट की बात है साथियों, इसमें आप आलू, प्याज और लहसुन जो पक्की सब्जियां हैं, इनको मंडी का भाव देखकर थोड़ा जो है अनुमान लगाइए पहले से ही कि आने वाले समय में भाव कैसा रहने वाला है। थोड़ा आप न्यूज़ देखेंगे, सब्जियों की पैदावार पर नज़र डालेंगे तो आपको ज़रूर कुछ न कुछ मालूम पड़ेगा। उसके हिसाब से आप एडवांस में भी ला के रख सकते हैं और थोड़ी व्यवस्था बनाकर, बहुत ज़्यादा मत रखिए कि जो है प्याज आलू ख़राब हो जाए तो आपका नुकसान हो जाए। उसके हिसाब से आप लाइए और आपके पास टेम्पू है या ठेलिया है, इस प्रकार से आप जो है बेच सकते हैं मार्केट में, गांव में, किसी शहरों की भी मार्केट में ले जाकर बेच सकते हैं, उसमें आपको थोड़ा फ़ायदा हो सकता है। तीसरी जो नेक्स्ट पॉइंट की बात है साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके पास थोड़ा बजट है तो आप कपड़े खरीदिए, साड़ी खरीदिए, ऊनी कपड़े जो गर्म कपड़े होते हैं उनको खरीदिए और किसी होलसेल मार्केट से होलसेल भाव में ख़रीद के अपने घर पर रखकर अपने घर से ही बाइक पर, साइकिल पर, जैसी आपकी व्यवस्था हो, गांव-गांव जाकर फेरी करके बेचिए। इसमें भी आपको फ़ायदा हो, हो जाएगा और आपकी रोजी रोटी चल जाएगी। दो तीन कपड़े भी, चार कपड़े भी निकल जाते हैं दिन के, तो भी आपकी दिहाड़ी आ जाएगी। नेक्स्ट जो पॉइंट की बात है साथियों, जैसे आप कुछ सीखना चाहते हैं तो उसके लिए थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको। जैसे घर बनाने का काम सीख लीजिए, जो मिस्त्री होते हैं घर बनाने के, वह काम आप सीख लीजिए। किसी मिस्त्री के साथ में रहकर हेल्पर का काम करिए, उसमें भी आपको पैसा मिलता रहेगा। कुछ दिन में, साल छः महीने में आप अपना दिमाग चलाइएगा अच्छे से, तो एक साल के अंदर आप सीख जाएंगे। गांव में भी रहेंगे तो शहर में भी रहेंगे तो अच्छा पैसा इसमें आपको मिलेगा। आराम से 500, 600, 700 इसमें पर, पर डे की दिहाड़ी जो है मिल जाती है। नेक्स्ट जो पॉइंट की बात है साथियों, वह है टाइल लगाने का काम। गांव में भी बढ़िया पैसा है, शहरों में भी। कुछ दिन आप हेल्पर का काम करिए मिस्त्री के साथ में, साल भर में आप सीख जाएंगे। उसके बाद इसमें भी ज़्यादा पैसा आप कमा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फर्नीचर के कारीगर की। फर्नीचर काम आप सीख लीजिए, इसमें भी बढ़िया पैसा है। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, बाइक बनाने का काम सीख लीजिए, इसमें भी बहुत अच्छा पैसा है। इस प्रकार से आप सीख सकते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है साथियों, इलेक्ट्रॉनिक का। इलेक्ट्रॉनिक का काम सीख लीजिए। घरों में बिजली बनाने का कुछ भी खराब होता है, शहरों में भी बहुत बढ़िया पैसा मिलता है और अपने हिसाब के, अपनी मन मर्जी का काम होता है, तो उसमें भी बहुत बढ़िया पैसा है। इस प्रकार से इन सब चीज़ों को सीखकर, और नहीं सीखना चाहते हैं तो जो जैसा मैंने पहले बताया वह काम करके भी आप पैसा कमा सकते हैं। और बहुत ही कम पैसा आपके पास है तो एक ठेलिया लीजिए, जो गांव में ठेलिया होता है, वह लेकर आप किसी बड़ी मार्केट में एक जगह से सामान दूसरी जगह पर आप पहुंचाकर इस प्रकार से भी कुछ पैसा कमा सकते हैं। इसमें भी बढ़िया पैसा है और आपका खुद का बिजनेस रहेगा। साथियों, इसमें पढ़ाई की कोई ज़रूरत नहीं है, केवल थोड़ा आपका दिमाग चलना चाहिए। आप थोड़ा बुद्धि का प्रयोग करेंगे तो सब सीख जाएंगे और सब में आप जो है सफल हो जाएंगे। साथियों, हमारी जानकारी, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटी दबाइए, जिससे मैं ऐसी कोई जानकारी लेकर आऊँ सबसे पहले तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। नमस्कार साथियों, जय हिंद।